हेलो दोस्तों, Johar Poultry यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस कंपटीशन में जब बाज़ार पूरा मंदा है, चूजा दाना पूरा महंगा हो गया है, फार्मर का कमाई कम हो रहा है और इन सब सिचुएशन के बावजूद अगर एक मुर्गा कम ग्रोथ ले या वजन ना आए तो एक poultry फार्मर समझ नहीं पाता है कि आखिर चूक कहाँ हो गया है। तो चलिए मैं बता रहा हूँ कि ऐसा परिस्थिति एक poultry फार्मर के पास ना आए, अगर आए तो उसको कैसे निपटे। दोस्तों, फार्मिंग कर रहे हैं तो ये जान लीजिए कि पहले आपका फार्मिंग में एक फार्मर का दूसरे फार्मर से कंपटीशन था, पर आज के दौर में एक छोटा से छोटा फार्मर का भी कंपटीशन बड़ी-बड़ी कंपनी के साथ है, जिसके पास खुद का दाना है, चूजा है, बेशुमार पूंजी है। और मौजूदा हालात ये बता रहा है कि सेल्फ फार्मिंग को पूरा बंद कराने का हालात बनाया जा रहा है, क्योंकि फार्मिंग में कमाई का मार्जिन कम से कम रहे, क्योंकि ये देखा जा रहा है कि जब भी प्राइवेट फार्म में मुर्गा तैयार होता है दाम गिर जाता है, जैसे ख़त्म होता है दाम बढ़ जाता है। मौजूदा हालात से ये लग रहा है पूरा प्राइवेट फार्मिंग को बंद कराने का प्लानिंग चल रहा है। हाँ तो दोस्तों, इन सब हालात होने के बावजूद आज भी बहुत सारे प्राइवेट फार्मिंग मजबूती के साथ चल रहा है, पर इन सब हालात में अगर मुर्गा वजन पूरा ना दे या कम आए तो फार्मर का बर्बाद होना तय है। तो दोस्तों, मैं यूसुफ भाई आप लोगों को कुछ ज़रूरी बात है, अगर एक फार्मर इन ज़रूरी बातों का ध्यान रखे तो इस प्रकार का नौबत ही नहीं आएगा। सबसे पहला, जब भी चूजा ले विश्वसनीय हैचरी से ही चूजा ले, कभी भी सस्ता के चक्कर में कभी ना आए, काहे कि एक जरा सा चूक आपका पूरा पूंजी डुबा सकता है। दूसरा, बीमारी, अगर बेहतर fcr चाहते हैं तो इकोली बीमारी से बर्ड को बचाकर चले, क्योंकि अगर इकोली होगा वजन में कमी होगा, fcr बढ़ेगा। इस मंदी और कंपटीशन में इन बातों का ख्याल रखें। तीसरा, फीड, वजन का सीधा संबंध फीड से है। अगर आप कितना भी अच्छा चूजा खरीद ले और दाना अगर सही नहीं होगा तो वजन सही नहीं आएगा दोस्तों। तो सही और अच्छा फीड का चुनाव कैसे करें, क्योंकि पैसा भर लगाने से सही फीड लेना बहुत मुश्किल है। तो दोस्तों, एक फार्मर अच्छा दाना का चुनाव कैसे करे, इसके लिए मैं पहले ही एक वीडियो बना चुका हूँ, देख सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
क्योंकि पैसा भर लगाने से आप सही दाना नहीं खरीद सकते, क्योंकि आज के डेट में किसी भी दाना पर विश्वास करना बहुत मुश्किल है। कभी भी कोई भी दाना अपना क्वालिटी को डाउन कर देते हैं। चौथा कारण, अच्छा दाना अच्छा चूजा लेने के बावजूद अगर हर लॉट में वजन में कमी दिखे तो ऐसे हालात में फार्म को पंद्रह या एक महीने के लिए खाली छोड़ दे। इससे भी इस प्रकार का समस्या में सुधार आता है, क्योंकि जैसे खेत में लगातार फसल लगाने से उपज में कमी आ जाता है, उसी प्रकार फार्मिंग में भी अगर लगातार आप बर्ड डालते रहते हैं तो उसमें भी वजन में कमी आने लगता है। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे आसान है कि अगर वजन ना आए तो फार्म को कुछ दिनों के लिए खाली छोड़ दे। और एक ज़रूरी बात, आज की इस मंदी में अगर आप बेहतर मुर्गा तैयार करना चाहते हैं तो ये बातों का ख्याल रखें कि हर सात से दस दिन में चूजा और दाना का मिलान करते रहे। जैसे चौदह दिन में कितना दाना का खपत हुआ, उसी प्रकार चौदह दिन में दस चूजा को तौल कर fcr निकाले। जितना दाना का खपत हुआ उसी के मुताबिक वजन आ रहा है कि नहीं, इस इसका हमेशा चेक करते रहे। हर दस दिन में चेक करें, अगर वजन आए तो ठीक है, अगर वजन ना आए तो जिस कारण से ये समस्या हो रहा है उसको दूर करें। ये हमेशा याद रखें कि आप अलर्ट रहेंगे तो आप बचेंगे, क्योंकि आपको कम से कम लागत में मुर्गा तैयार करना है। आपका कंपटीशन बड़ी-बड़ी कंपनी के साथ है, लेकिन इन सब के बाद भी अगर मुर्गा वजन ना दे, मुर्गा छोटा बड़ा होने लगे, कोई मुर्गा डेढ़ के जी का हो गया, कोई 500 ग्राम का ही है, ऐसा सिचुएशन फार्मिंग में देखने को कभी-कभार ही मिलता है। अगर इस प्रकार का हो तो उस समय उसका किस प्रकार इलाज करते हैं, बताता हुआ दिखाता हूँ। ये जो होता है दोस्तों, इसका होने का मेन कारण है चूजा के कारण होता है। इस प्रकार का चूजा लेने से बचे। अगर छोटा बड़ा हो तो सबसे पहले तो बर्ड का छटाई करे, और जो छोटा बर्ड हो उसको अलग करे, जो बड़ा बर्ड हो मतलब अलग-अलग करे, और छोटा बर्ड को कोई भी ग्रोथ प्रमोटर का उपयोग करे या एक होम्योपैथिक दवा नेट्रम्यूर का तीस पावर का उपयोग करे। पच्चीस एम एल सौ चूजा पर दो घंटा का पानी में लगाए, सादा पानी के साथ इसे दे। इस प्रकार का बर्ड में सुधार आता है डॉक्टर बीपी मद्रेवार के अनुसार। पर दोस्तों, मैं तो ये सलाह दूंगा कि इस प्रकार का चूजा व दाना लेने से बचे। जब भी वह दाना व चूजा का खरीदारी करे, क्वालिटी बेस पर खरीदारी करे। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगे तो एक प्यारा सा लाइक दे, और इसी प्रकार फार्मिंग से जुड़ी जानकारी का वीडियो देखना चाहते हैं तो Johar poultry यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल बटन को ऑन कर दे। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।